नमस्कार साथियों, ujjwal patni शो में आपका स्वागत है। और मुझे उम्मीद है कि मैं एक जिंदा ऑडियंस से बात कर रहा हूं। जिंदा किसको कहते हैं? जिंदा वो जो मुझे सुनने के बाद चिंता करता है, जिंदा वो जो मुझे सुनने के बाद चिंतन करता है, जिंदा वो जो अपने आप से पूछता है कि मैंने इम्प्लीमेंटेशन किया कि नहीं किया। तो जिंदा ऑडियंस मान के आपसे बात कर रहा हूं, क्योंकि दुनिया में बहुत सारे लोग हैं तो जिंदा नाम के लिए जी रहे हैं मुर्दों के जैसे। साथियों, मैं अक्सर लोगों से पूछता हूं, क्या अपने बच्चों को क्वालिटी टाइम देते हो? तो वो कहते हैं अभी एक बार सेटल हो जाएं सर फिर करेंगे। कई लोगों से कहता हूं कोई शौक के लिए, कोई हुनर के लिए कुछ वक्त निकालते हो? कहते सर अभी टाइम नहीं है। कई लोगों से कहता हूं कुछ दान वान करते हो, कुछ चैरिटी करते हो? सर वक्त आएगा तब करेंगे। कई लोगों से मैं कहता हूं खुद को अपग्रेड करने के लिए कोई सेमिनार अटेंड करते हो, मेरे एक्सीलेंस गुरुकुल वीआईपी में ही आ जाओ। सर एक बार सेटल कर लें बिजनेस को, फिर ये सब करेंगे। ये वक्त कब आएगा और क्या गारंटी है कि आएगा? क्या आप गारंटी ले सकते हो कि आप आज रात को सोओगे और कल उठोगे? क्योंकि दुनिया में ऐसे हजारों लोग रहेंगे जो आज रात को सोएंगे और कल नहीं उठेंगे। सैकड़ों लोग आज कहीं ना कहीं किसी बस, ट्रेन या फ्लाइट में बैठेंगे ये सोच के कि हम अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे, लेकिन वो नहीं पहुंच पाएंगे। कितने लोग कहां कहां भगवान को प्यारे हो जाएंगे आपको नहीं पता। और आप अपनी जिंदगी को लगातार पोस्टपोन कर रहे हो। आप अपने जॉय को, अपनी हैप्पीनेस को लगातार पोस्टपोन कर रहे हो। आप हर चीज को कल करेंगे, जब वक्त आएगा तब करेंगे पे पोस्टपोन कर रहे हो। ये वक्त कब आएगा और क्या गारंटी है कि ये वक्त आएगा? साथियों, मैं आपसे कहना चाहता हूं, जब भी मैं अपने आसपास कोई यंग डेथ देखता हूं मैं विचलित हो जाता हूं। उस दिन मैं खूब शॉपिंग करता हूं क्योंकि मेरे को लगता है पता नहीं कब तक रहेंगे। जब भी मैं देखता हूं कि कोई व्यक्ति कल तक ये सोच रहा था, वो सोच रहा था, बड़े-बड़े फ्यूचर के सपने सजा रहा था, उस चक्कर में आज को कॉम्प्रोमाइज करके बैठा था और अचानक उसका एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया, वो उसको पैरालिसिस हो गया, अचानक उसके पैर नहीं काम कर रहे हैं, अचानक उसको ये हो गया, अचानक उसकी बाईपास सर्जरी की नौबत आ गई और उसके बाद उसका सब खाना पीना बंद हो गया, वो बेड रिडन हो गया।
जॉयस को पोस्टपोन मत करिए, खुशियों को पोस्टपोन मत करिए। ऐसा सोचिए कि मान लो ये आखिरी महीना है और खुल के जीना है तो कैसे जिएंगे? तो शायद आप लोगों से लड़ाई नहीं करेंगे, शायद आप गिले शिकवे नहीं करेंगे, शायद आप अपनी टीमों पे गुस्सा नहीं होंगे, बोलेंगे छोड़ो यार जाने दे। शायद घर आप समय से पहुंचेंगे, शायद काम को भी आप पूरी ताकत लगा के करेंगे और आराम को भी आप पूरी ताकत लगा के करेंगे। शायद अपने शौक और हुनर के लिए वक्त निकालेंगे, शायद भगवान के लिए आप वक्त निकालेंगे, शायद स्पिरिचुअलिटी के लिए आप वक्त निकालेंगे, शायद अपना कल सुधारने के लिए, अपना परलोक सुधारने के लिए कुछ लोगों की आप मदद करना शुरू करें। कल किसी ने नहीं देखा। Don't postpone your joys, life is very valuable, very valuable. इसीलिए कहते हैं जिंदगी को प्रेजेंट में जियो और बिजनेस को फ्यूचर में करो। जिंदगी को आज की प्लानिंग करो, आज कैसे जीना है, आज कैसे आनंद ले लूं, आज कैसे अच्छा व्यवहार कर लूं, आज कैसे कुछ लोगों की तारीफ कर लूं, आज कैसे कोई ठहाके लगा लूं, आज कैसे कुछ लोगों से गले मिल लूं। और बिजनेस को ये सोचो कि ये एक्शन दो साल बाद क्या करेगा, ये एक्शन तीन साल बाद क्या करेगा, ये पाँच साल बाद क्या करेगा। बिजनेस को three year, five year, ten year की प्लानिंग में रखो और लाइफ को आज, अभी, इस घंटे, इस मिनट और इस सेकंड की प्लानिंग में रखो। यही जीने का फलसफा है, क्योंकि कोई नहीं जानता आप कितने दिन के लिए आए हैं। और ज़्यादा जीना भी मत, एक समय के बाद हर इंसान धरती पे बोझ हो जाता है। कम जियो, मज़े से जियो, अचीव करके जियो, एंजॉय करके जियो, मुस्कुरा के जियो, ठहाका लगा के जियो, मन की करके जियो, मन की सुन के जियो, खुद को पैम्पर करके जियो, खुद की इज्जत करके जियो, कभी-कभी जेब से ज़्यादा खर्च करके जियो, आनंद लेके जियो, क्योंकि ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा। चॉइस आपकी है, हर चीज़ पोस्टपोन कर लो या आज आनंद ले लो, जहाँ जिस पल हो फुल क्वालिटी टाइम दे दो। बिजनेस में हो तो हंड्रेड परसेंट रम जाओ, घर में हो तो हंड्रेड परसेंट घर में रम जाओ, दोस्तों में हो तो हंड्रेड परसेंट रम जाओ। पंद्रह मिनट भी कुछ करो तो पंद्रह मिनट की पूरी वसूली करो, उसमें एक मिनट का भी कॉम्प्रोमाइज़ मत करो। ऐसे जियो कि जाते वक्त अफसोस ना हो। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।